आज हम पढ़ेंगे कक्षा नौ, हिंदी कोर्स बी के व्याकरण पाठ्यक्रम से उपसर्ग प्रत्यय के MCQ. और MCQ करने से पहले हम समझ लेते हैं कि उपसर्ग और प्रत्यय किसे कहते हैं। हिंदी भाषा में शब्दों की रचना कई प्रकार से की जाती है। इन्हीं में से एक विधि है शब्दों के आरंभ या अंत में कुछ शब्दांश जोड़कर नए शब्द बनाना। इस तरह से प्राप्त नए शब्द के अर्थ में नवीनता देखी जा सकती है। अर्थात उन शब्दांशों को शब्द के, मूल शब्द के अंत में या आरंभ में जोड़कर एक नया शब्द बन जाता है। जैसे हार शब्द में आ, प्र, वि जोड़ने पर हमें क्रमशः आहार, प्रहार और विहार शब्द प्राप्त होते हैं, जो अपने मूल शब्द हार के अर्थ से पूरी तरह अलग अर्थ रखते हैं। जैसे हार शब्द का अर्थ है पराजय या फूलों की माला, और हार में अगर हम आ उपसर्ग जोड़ते हैं तो शब्द बन जाता है आहार, जिसका अर्थ है भोजन। और इसी हार शब्द में प्र उपसर्ग जोड़ने पर शब्द बन जाता है प्रहार, जिसका अर्थ है चोट। और इसी मूल शब्द हार में वि उपसर्ग जोड़ने पर शब्द बन जाता है विहार, जिसका अर्थ है भ्रमण करना। मूल शब्द एक ही है, लेकिन उसमें अलग-अलग उपसर्ग जोड़ने पर अलग-अलग शब्द प्राप्त होते हैं और उन सभी अलग-अलग शब्दों के अर्थ भी अलग-अलग ही हैं। तो आइए अब देखते हैं कि उपसर्ग किसे कहते हैं और प्रत्यय किसे कहते हैं। वे शब्दांश जो किसी शब्द के शुरू अर्थात आरंभ में जुड़कर उसके अर्थ में परिवर्तन या विशेषता ला देते हैं, उन्हें उपसर्ग कहते हैं। जैसे शब्द है आदान, इसमें उपसर्ग है आ और मूल शब्द है दान। मूल शब्द दान में प्र उपसर्ग जोड़ने पर शब्द बन जाता है प्रदान, और शब्द विज्ञान में उपसर्ग है वि और मूल शब्द है ज्ञान। मूल शब्द गुण में अव उपसर्ग जोड़ने पर शब्द बन जाता है अवगुण। प्रत्यय वे शब्दांश हैं जो शब्दों के अंत में जुड़कर शब्द के अर्थ में विशेषता या परिवर्तन ला देते हैं। जैसे मूल शब्द है पर्वत और इसमें ईय प्रत्यय जोड़ने पर शब्द बन जाता है पर्वतीय। इसी प्रकार मूल शब्द है कीमत, इसमें ई प्रत्यय जोड़ने पर शब्द बन जाता है कीमती।
मूल शब्द है लेख, इत प्रत्यय जोड़ने पर बन जाता है लिखित। प्रतिभा में वान प्रत्यय जोड़ने पर शब्द बन जाता है प्रतिभावान। तो आइए शुरू करते हैं MCQ. पहला प्रश्न है, दुर्व्यवहार शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? क दु, ख दु, ग दुर और घ दो। इसका सही उत्तर है ग दुर। प्रश्न दो, बहुवचन शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? क ब, ख बह, ग ब और घ बहु। इसका सही उत्तर है घ बहु। प्रश्न तीन, एक प्रत्यय से बनने वाले शब्द हैं अव्यवसायिक, ब औद्योगिक, स ऐतिहासिक, द उपरोक्त सभी। और इसका सही उत्तर है द उपरोक्त सभी। प्रश्न चार, कौन सा शब्द नी प्रत्यय लगने से नहीं बना है? अ चोरनी, ब लड़की, स मोरनी, द उपरोक्त कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है ब लड़की। प्रश्न पाँच, समायोजन शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? क सम, ख समा, ग स और घ संग। इसका सही उत्तर है क सम। प्रश्न छः, चिरायु शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? क ची, ख चिरा, ग चर, घ चिर। और इसका सही उत्तर है घ चिर। प्रश्न सात, कौन सा शब्द य प्रत्यय से नहीं बना है? अ माधुर्य, ब दैत्य, स आदित्य, द पाथेय। और इसका सही उत्तर है द पाथेय। प्रश्न आठ, कौन सा शब्द अ प्रत्यय से नहीं बना है? अ राघव, ब ममत्व, स लाघव, द वासुदेव। और इसका सही उत्तर है ब ममत्व। प्रश्न नौ, परिवर्तन शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? क प्र, ख पर, ग परि, घ परि। और इसका सही उत्तर है ग परि। प्रश्न दस, उपदेश शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? क उप, ख उ, ग अव, घ अप। और इसका सही उत्तर है क उप। प्रश्न ग्यारह, इनमें से किस शब्द में य प्रत्यय नहीं है? असौंदर्य, ब माधुर्य, स शौर्य, द भारतीय। और इसका सही उत्तर है द भारतीय।
प्रश्न बारह, इनमें से किस शब्द में उपसर्ग और प्रत्यय दोनों प्रयुक्त हुए हैं? अ आध्यात्मिक, ब लुभावना, स बुढ़ापा, द लुटेरा। और इसका सही उत्तर है अ आध्यात्मिक। प्रश्न तेरह, सुचारू शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? क स, ख सु, ग सु, घ स्व। और इसका सही उत्तर है ग सु। प्रश्न चौदह, दुर्भाग्य शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? क दु, ख दु, ग दुब, घ दुर। और इसका सही उत्तर है घ दुर। प्रश्न पंद्रह, पुरोहित में उपसर्ग है अ पुरस, ब पुरह, स पुरा, द पूर। और इसका सही उत्तर है ब पुरह। प्रश्न सोलह, बहाव शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है? अ बह, ब आव, स अव, द आवा। और इसका सही उत्तर है ब आव। प्रश्न सत्रह, बा इज्जत में मूल शब्द है क ब, ख बा, ग इज्जत, घ बाई। और इसका सही उत्तर है ग इज्जत।
प्रश्न अठारह, प्रत्यक्ष शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? क प्रति, ख पर, ग प्र, घ अक्ष। और इसका सही उत्तर है क प्रति।
प्रश्न उन्नीस, चिरायु शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है अ चि, ब चिर, स यु, द आयु। और इसका सही उत्तर है ब चिर। प्रश्न बीस, किस शब्द की उत्पत्ति प्रत्यय से हुई है? अ अभियोग, ब व्यायाम, स अपमान, द इनमें से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है द इनमें से कोई नहीं। प्रश्न इक्कीस, अवगुण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? क अ, ख आ, ग अव, घ अवु। और इसका सही उत्तर है ग अव। प्रश्न बाईस, निर्भय में मूल शब्द है क न, ख भय, ग निभ और घ निर। और इसका सही उत्तर है ख भय। प्रश्न तेईस, पुराण में एक प्रत्यय लगने पर सही शब्द होगा अ पुराणिक, ब पौराणिक, स पुराणिक, द पुराणिक। और इसका सही उत्तर है ब पौराणिक। प्रश्न चौबीस, वासुदेव में प्रयुक्त प्रत्यय है अ ए, ब अ, स ई, द ए। और इसका सही उत्तर है ब अ।
प्रश्न 25 अनुवाद शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? क अनु, ख अ, ग अन, घ औ। और इसका सही उत्तर है क अनु। प्रश्न 26 पुनरुत्थान शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? क पु, ख पुन, ग पुनः या पुनर्, घ पुनु। और इसका सही उत्तर है ग पुनः या पुनर्। प्रश्न 27 अर्जी नवीस में प्रयुक्त प्रत्यय है अ नवीस, ब वीस, स स, द नवी। और इसका सही उत्तर है अ नवीस। प्रश्न 28 ठकुराइन शब्द किस प्रत्यय से बना हुआ है? अ राइन, ब आइन, स इन, द उपरोक्त में से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है ब आइन। प्रश्न 29 अभिजात शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? क अ, ख अब, ग अभि, घ आ। और इसका सही उत्तर है ग अभि। प्रश्न 30 परलोक में मूल शब्द है क प, ख पर, ग लोक, घ प्र। और इसका सही उत्तर है ग लोक। प्रश्न 31 निसंदेह शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? क निस या निह, ख नी, ग निस, घ निस। और इसका सही उत्तर है क निस या निह। प्रश्न बत्तीस सुगम में मूल शब्द है क सुग, ख सु, ग स, घ गम। और इसका सही उत्तर है घ गम। प्रश्न तैंतीस प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं? अ एक, ब दो, स तीन, द चार। और इसका सही उत्तर है ब दो। प्रश्न चौंतीस प्रत्यय जो क्रिया में जुड़े होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? अकृदंत प्रत्यय, ब तद्धित प्रत्यय, स अ व ब दोनों, द उपरोक्त कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है अकृदंत प्रत्यय। प्रश्न पैंतीस निडर शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? क नि, ख न, ग नई, घ नीड। और इसका सही उत्तर है क नि। प्रश्न छत्तीस अभियोग शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? क अ, ख अब, ग अभि, घ अभय। और इसका सही उत्तर है ग अभि। प्रश्न सैंतीस आक प्रत्यय से बनने वाला शब्द है अ तैराक, ब लड़ाक, स चालाक, द उपरोक्त सभी। और इसका सही उत्तर है द उपरोक्त सभी। प्रश्न अड़तीस रसिया मुखिया दुखिया में प्रत्यय है अ इया, ब या, स आ, द ईया। और इसका सही उत्तर है अ इया।
प्रश्न उनतालीस, वे प्रत्यय जो क्रिया के अतिरिक्त संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण में जुड़े होते हैं कहलाते हैं अ तद्धित प्रत्यय, ब कृदंत प्रत्यय, स अ व ब दोनों, द उपरोक्त में से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर है अ तद्धित प्रत्यय। प्रश्न चालीस, सामाजिक शब्द में प्रत्यय है अ, क, ब, इक, स, जिक और द अक। इसका सही उत्तर है ब इक।
मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Madhu Kalash चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।